हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar education clinic. देखो, आपने सोशल मीडिया पे बहुत सारे video देखे हैं वियाग्रा के बारे में, बिगोरा के बारे में, या फिर सियालिस, मेगालिस, मतलब टडालाफिल के बारे में आपने बहुत सुना है। मतलब उस तरह की जो सेक्स को स्टिमुलेट करने वाली या फिर आपके आ, को सेक्सुअल स्ट्रेंथ देने वाली या आपके पेनिस का जो इरेक्शन है उसको बढ़ाने वाली, इस तरह की बहुत सारी दवाइयाँ आपने ट्राई की होंगी, आपने सुना भी होगा, आपने देखा भी होगा, बहुत सारे डॉक्टर भी प्रिस्क्राइब करते हैं और बहुत सारे लोग खुद से भी लेते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये देखी जाती है कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई जो टडालाफिल है आ, उसका जो इफ़ेक्ट है बहुत जल्दी से नहीं आता और इफ़ेक्ट उसका काफ़ी टाइम तक रहता है। इसका मतलब ये है कि लोगों का कंटिन्यूस कंप्लेंट ये रहता है कि एक तो वो हेडेक करती है, दूसरा फिर डिजीनेस रहती है, डिसओरिएंटेशन रहता है, फोकस करने में दिक्कत होती है और लगभग दो तीन दिन तक ये प्रॉब्लम बनी रहती है। ये बात बिल्कुल ठीक है कि देखो PDE5 inhibitor जितने भी हैं आपकी कोई भी वो ये एक कैटेगरी है, उसकी ये सारी दवाइयाँ हैं। इन सब के less and more side effect होते ही हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट को हंड्रेड परसेंट कोई भी ख़त्म नहीं कर सकता और इसके साइड इफ़ेक्ट को आपको डील करना ही होगा, आपको झेलना ही होगा। यानी कि इस तरह की कोई भी दवाई अभी दुनिया में इस तरह की नहीं बनी है कि जिसके अपने साइड इफ़ेक्ट ना हो। बहुत सारे लोग आपको मिसगाइड कर रहे हैं कि भाई कुछ नहीं होता है, खा लीजिए, सब लेते हैं, एक्स कर लीजिए, वाई कर लीजिए, जेड कर लीजिए। अब मैं दूसरी बात पे आता हूँ कि Avanafil जो नई एक नया एक मॉलिक्यूल है, वो पहली जो दवाइयाँ हैं उनसे थोड़ा सा बेटर है। यानी कि PDE5 inhibitor ही है, लेकिन होता क्या है कि एक कैटेगरी की यदि आप दस दवाइयाँ देखेंगे तो उसमें जैसे जैसे रिसर्च होती है तो उसके कम साइड इफ़ेक्ट आते हैं, वो जल्दी डिज़ोल्व हो जाती है और जल्दी असर करती है। अब पहले हम बात करते हैं कि Avanafil के क्या पॉजिटिव फ़ायदे हैं। देखो, Avanafil से फ़ायदा ये होता है कि विद इन टेन मिनट वो अपना असर आ, दिखाना शुरू कर देती है, लगभग उसका जो इफ़ेक्ट है वो चार घंटे तक रहता है। पहली बात तो ये short and fast acting medicine है, यानी कि ये बहुत जल्दी काम करती है और बहुत लंबे समय तक नहीं रहती है। अब दूसरा इसका जो पॉजिटिव पार्ट है, दूसरा पॉजिटिव पार्ट ये है कि ये बेटर डिज़ोल्व होती है और तीसरी बात यह है कि आपको लंबे समय तक इसके साइड इफ़ेक्ट को कैरी नहीं करना पड़ता है। <coughs> अब बात आती है कि इसके इसके भी कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं। बिल्कुल साइड इफ़ेक्ट होते हैं इसके, जैसे दूसरी दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट होते हैं, इसके भी कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं। यहाँ पर दो चीज़ें मैं बिल्कुल क्लियर करना चाहता हूँ। बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई अल्कोहल के साथ इस दवाई को लिया जा सकता है। आंसर है कि बिल्कुल भी नहीं लिया जा सकता। अल्कोहल के साथ कोई भी सेक्सुअल स्टिमुलेंट नहीं लेना चाहिए। अल्कोहल के साथ बीपी की दवाई, अल्कोहल के साथ दिमाग की दवाई और अल्कोहल के साथ कोई भी स्टिमुलेशन वाली medicine लेना बिल्कुल गलत है, नुकसानदायक है। इसके अपने क्लिनिकली रिपोर्टेड साइड इफ़ेक्ट हैं और जानलेवा साइड इफ़ेक्ट हैं। तो अल्कोहल के साथ Avanafil हो, वो वियाग्रा हो, बिगोरा हो, टडालाफिल हो, कोई भी दवाई नहीं लेनी चाहिए। प्लस चिकन मटन या आप खाना खाने के बाद इसको ले सकते हैं। देखो, खाना खाने के बाद या पेट भरा होने के बाद ये दवाई ली जा सकती है, लेकिन इसका एब्जॉर्प्शन बहुत पुअर होगा। इस दवाई का लेने का तरीका यही है कि आपका पेट 20-25% भरा हो तो आप इसको ले सकते हैं, तो जिससे आपको ना बहुत ज़्यादा गैस बनेगी और डायरिया वोमिटिंग की फीलिंग भी नहीं आएगी और ये बेटर एब्जॉर्ब भी होगी। अब हम दूसरे बात पे आते हैं कि इस दवाई के को कौन से लोग हैं जो नहीं ले सकते। देखो, अल्कोहल के साथ तो ली नहीं जा सकती बिल्कुल। यदि आपको कॉर्नरी आर्टरी डिसीज यानी दिल की कोई बीमारी है, आपको ब्लड प्रेशर है, आप ब्लड को गाढ़ा पतला करने की दवाई कोई लेते हैं तो आप नहीं ले सकते। यदि कोई आपको दिमागी समस्या है, सिजोफ्रेनिया है, ओसीडी है, डिप्रेशन है, एंजाइटी है या आपके दिल की धड़कन से संबंधित कोई दवाई आप लेते हैं तो ये बिल्कुल भी नहीं ली जा सकती। मोर देन सिक्सटी ईयर यदि आपकी एज है तो ये दवाई आपके लिए नहीं है, ये आपके जीवन को खतरे में डाल सकती है। अब दूसरी बात ये आती है कि इस दवाई को लेने से क्या-क्या प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं। देखो, erectile dysfunction जिनको है उनको ये दवाई कुछ हद तक काम करती है, लेकिन जिन लोगों को एंजाइटी है यानी परफॉर्मेंस एंजाइटी है या प्रीमेच्योर एजुकुलेशन है, वहाँ पे इस दवाई का बहुत बड़ा रोल तो नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ हद तक ये काम करती है। ये दवाई specific premature ejaculation plus erectile dysfunction यानी पेनिस की कमज़ोरी और पेनिस की तरफ ब्लड के फ्लो का जो कम होना है उसको ये डील करती है। लेकिन खाली इस दवाई से आपकी ये समस्या दूर नहीं होगी। आप COUNSELING कराइए, अच्छी diet लीजिए, पूरी नींद लीजिए, exercise करिए, गुड क्वालिटी प्रोटीन लीजिए और यदि आपकी समस्या ये बढ़ रही है तो आप अपने पार्टनर और अपने आपको COUNSELING कराएं, डॉक्टर से मिलें और इस समस्या को क्लिनिकली डील करने की कोशिश करें। फिर भी आप PDE5 inhibitors कोई भी आप लेना चाहते हैं तो better to discuss with doctor, उसके बाद ही लें और इस तरह की दवाइयों को कभी ओवरडोज ना करें। 50 मिलीग्राम, 100 मिलीग्राम और 200 मिलीग्राम की रेंज में ये अवेलेबल है। जनरली india में ये 50 और शायद 100 मिलीग्राम के डोज से आता है, तो आप लो डोज से सदा स्टार्ट करें 50 मिलीग्राम। लेकिन ये जो आपकी ईडी और पीएमई की जो समस्या होती है इसको अटैचमेंट, इन्वॉल्वमेंट और फोर प्ले को लंबा करके और अपने पार्टनर के साथ बॉन्डिंग को थोड़ा सा इम्प्रूव करके आप ठीक भी कर सकते हैं। कल्पना करिए कि आप जब किसी दूसरी फीमेल को डेट करते हैं या दूसरी फीमेल के साथ बात करते हैं लंबे समय तक, तो उसके साथ आपका इरेक्शन ये सब कैसे वापस आ जाता है। तो इसको थोड़ा सा सोचने की आवश्यकता है, क्योंकि हम अपने पार्टनर के साथ एक मैकेनिकल सेक्स के लिए जाते हैं, बहुत जल्दबाजी में होते हैं, इस कारण भी ईडी और ये पीएमई और परफॉर्मेंस एंजाइटी रहती है। तो इसको पहले डील करिए और उसके बाद सोचिए। थैंक यू वेरी मच और टेक केयर योरसेल्फ।